तो चलिए आज हम बनाते हैं बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी Ragi इडली। और इस इडली के लिए हम नॉर्मल फर्मेंटेशन का मेथड यूज़ करेंगे। हम यहाँ पर कोई सोडा ऐड नहीं करेंगे और सेम बैटर से हम बनाएंगे Dosa और हम बना रहे हैं आज Kerla Style Sambar. तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो एक कुकर में लेंगे हम तुअर दाल, उसे अच्छे से हमने धो लिया था और जितना आपने दाल लिया उस डबल आपको पानी लेना है। ऐड कर देंगे प्याज, टमाटर और जो पाउडर मसाले आपको वीडियो में दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर सिर्फ हमने हल्दी, रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा हींग और नमक ऐड किया है। इसे हम सीटी दे देंगे दो से तीन। अगर आपको और घुटी हुई दाल चाहिए तो आप चार सीटी भी दे सकते हैं। फिर एक कढ़ाई में लेंगे कोकोनट ऑयल और उसमें जो भी चीज़ें आपको दिखाई दे रही है आप ऐड कर दीजिए। इस मसाले से आपके जो sambar का टेस्ट है बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, तो आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं इस मेथड को। और यहाँ इसे हम रोस्ट कर लेंगे सात से दस मिनट के लिए। रोस्टिंग आपको करनी है लो फ्लेम पर, वरना चीज़ें जल सकती है। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे हम अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। अब आप चाहें तो आपको अगर बहुत घुटी हुई दाल पसंद, जैसे आपको रेस्टोरेंट मिलता है, तो आप हैंड ब्लेंडर से यहाँ पर इसे मिक्स कर सकते हैं। मुझे थोड़ी खड़ी दाल पसंद है तो मैंने वो स्किप कर दिया स्टेप। बस थोड़ा सा हमने ऐड किया इमली का पानी, और अगर आपको पानी जैसे आपको ऐड करना है कर सकते हैं कंसिस्टेंसी के हिसाब से। इसे पका लेंगे सात से दस मिनट के लिए और जो हमने मसाला ब्लेंड किया था इसमें हम ऐड कर देंगे। इसे पका लेंगे अच्छे से। और यहाँ पर हमने जो sambar पाउडर है पानी में मिक्स करके ऐड किया है ताकि बिल्कुल बढ़िया से मिक्स हो जाए वो। बस इसे चला लेंगे आपका सात से दस मिनट तक और ये sambar का आपका रेडी हो गया है। एक सेकंड तड़का देंगे जिससे sambar का फ्लेवर काफ़ी बढ़ जाएगा। तो यहाँ पर जैसा वीडियो में दिखाया गया है आपको, हमने एक तड़का प्रिपेयर कर लिया और उसे ऐड कर देंगे हमारे sambar के ऊपर। तो बढ़िया सा आपका यहाँ पर हमने कोई वेजीज यूज़ नहीं किया, आप चाहें तो वेजीज भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये sambar आपका रेडी हो गया है। चलते हैं इडली के लिए। तो यहाँ पर हमने Ragi इडली वाला राइस, आप नॉर्मल राइस भी यूज़ कर सकते हैं। मेथी दाना ऐड किया है, उड़द दाल ऐड किया है। इसे अच्छे से धो लेंगे तीन से चार बार और इसे सोक कर लेंगे। सोक करने के बाद आप इसे अच्छे से पीस लें, थोड़ा सा पानी ऐड करें जैसा वीडियो में आपको दिखाया गया है। थोड़ा सा हमने यहाँ पर पोहा ऐड किया है, पोहा को थोड़ा सा ही आपको बस सोक करना है। थोड़ा सा नमक ऐड कीजिए और बस इसे ब्लेंड कर लीजिए। इसे ब्लेंड करने के बाद एक हम इसे ढककर छोड़ देंगे फर्मेंट होने के लिए ओवरनाइट। आप आठ से दस घंटे के लिए छोड़ सकते हैं। अब बस ये देखिए आपका अच्छे से फर्मेंट किया हुआ बैटर रेडी हो गया है। इसमें हमने कोई सोडा ऐड नहीं किया है और बस आप इसकी इडली बना सकते हैं। इडली मोल को ग्रीस करके एकदम सॉफ्ट सी आपकी इडली बन जाएगी। अगर आप इडली नहीं खाना चाहते हैं तो आप सेम बैटर में थोड़ा सा पानी ऐड और कर लें और इस तरह से आप इसके Dosa बना सकते हैं। Dosa बनाने के टाइम पे अगर आप सेसमे ऑयल, अगर आप तिल का तेल यूज़ करते हैं तो Dosa आपका बहुत ही क्रिस्पी बनता है। तो बस देखिए आपका बढ़िया सा Dosa एकदम रेडी हो गया है। इसे आप चाहें तो sambar, चटनी कैसे भी खा सकते हैं। मैंने यहाँ पर sambar बनाया है, यहाँ पर चटनी भी है, तो आप चाहें sambar, चटनी, इडली किसी भी कॉम्बिनेशन में आप खा सकते हैं। बहुत ही स्वाद लगता है, बहुत ही हेल्दी ब्रेकफास्ट है, इवनिंग स्नैक है। ऐसी रेसिपीज़ के लिए फॉलो करें। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें एंड एंजॉय।